प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए बातचीत की। इस बातचीत में कोरोना वायरस के खिलाफ आगे की रणनीति पर खुलकर चर्चा हुई। कोरोना से अब तक पूरी दुनिया में दो लाख से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं और भारत में ये अब भी तेज़ी से फैल रहा है। ये बातचीत सोमवार सवेरे 10 बजे शुरू हुई और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए अलग अलग राज्यों के मुख्यमंत्रियों और अधिकारियों ने हिस्सा लिया। इस बैठक में नरेंद्र मोदी के अलावा गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद थे। इस बातचीत में 40 दिनों के लॉकडाउन से कैसे बाहर आया जाए, इस पर चर्चा हुई। कई राज्यों के अधिकारियों ने पहले ही ये संकेत दे दिए थे कि वो लॉकडाउन को आगे बढ़ाने की मांग करेंगे। राज्यों के बीच इस बात को लेकर भी एक राय बन रही है कि भले ही पाबंदियों में थोड़ी बहुत छूट दी जाए, लेकिन लोगों को बड़े पैमाने पर इकट्ठा होने पर पाबंदी जस की तस बनी रहनी चाहिए। इस मामले में उत्तर प्रदेश ने पहले ही फैसला कर लिया है। शैक्षणिक संस्थाएँ भी बंद रहेंगी, इसकी पूरी संभावना है। राज्यों के बीच यातायात बंद रहना चाहिए, कई राज्यों का यह भी मानना है। हाँ, इसमें प्रवासी मजदूरों के लिए अलग से व्यवस्था करनी चाहिए और सोशल डिस्टेंसिंग का सख्ती से पालन होना चाहिए, इस बात को लेकर कई राज्य एकमत नज़र आते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के साथ बैठक में मुख्यमंत्री मौजूद थे। हालाँकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इस बात के संकेत पहले ही दे दिए हैं कि इस लॉकडाउन से बाहर निकलना कोई आसान नहीं है और राज्यों की मेडिकल टीम ने दिल्ली सरकार को सलाह दी है कि वो लॉकडाउन को तीन मई से आगे बढ़ाने की बात प्रधानमंत्री के सामने रखें। केजरीवाल पहले भी ये कह चुके हैं कि लॉकडाउन को अचानक खोल देने से दिल्ली में कोरोना वायरस के मामले एक बार फिर तेज़ी से फैल सकते हैं। भारत में पहली बार लॉकडाउन 24 मार्च को लगाया गया था और इसके बाद इसे बढ़ाकर तीन मई तक कर दिया गया। मौजूदा लॉकडाउन की जो मियाद है वो आगामी तीन मई यानी रविवार को खत्म हो रही है। इसके बाद सोमवार से क्या होगा, इस बारे में चर्चा अभी से चल रही है। भारत सरकार और दूसरे राज्य मिलकर रणनीति बना रहे हैं। ऐसी भी उम्मीद जताई जा रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस हफ़्ते के आखिर में एक बार फिर संबोधित करके बता सकते हैं कि कोरोना वायरस के खिलाफ देश की आगे की रणनीति क्या होगी।